दोस्तों स्वागत है आपका फिर से आज एक नए video में। दोस्तों आज के इस video me ham apko बताएंगे कि आप कैसे पता कर पाएंगे। दोस्तों आधार कार्ड एक जो आईडी है बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, इसके बिना दोस्तों स्टेट गवर्नमेंट की कोई भी योजना हो या सेंट्रल गवर्नमेंट की योजना दोस्तों इसका लाभ नहीं ले सकते हैं। अगर डीबीटी के माध्यम से अगर आपका पैसा कहीं से आना तो दोस्तों उसको आधार कार्ड का आपके अकाउंट में लगाना बहुत ज़रूरी होता है। दोस्तों कैसे इस video में आपको बताने वाले हैं कि कैसे आप चेक कर पाएंगे कि हमारा आधार कार्ड हमारे बैंक अकाउंट से link है या नहीं, और किस अकाउंट से link है या किस अकाउंट से नहीं link है। ये आज स्टेप बाय स्टेप आपको प्रोसेस दोस्तों दिखाने वाले हैं। दोस्तों बिना डीबीटी के पेमेंट आता नहीं है, इसलिए चाहे किसान योजना का लाभ हो चाहे कोई कोई भी योजना हो, जो बेनिफिट डायरेक्ट बेनिफिट के डीबीटी के माध्यम से पेमेंट सरकार द्वारा ट्रांसफ़र किया जाता है वो नहीं आ पाता है आपके जब अकाउंट में आधार नंबर नहीं लगा होता है। तो चलिए आज इस video में दोस्तों स्टेप बाय स्टेप दिखाएंगे आपको कि कैसे आप चेक कर पाएंगे घर बैठे अपने मोबाइल से कि हमारा आधार कार्ड हमारे बैंक अकाउंट से link है या नहीं है दोस्तों, ताकि आप दोबारा उसे link करवा सकें। तो दोस्तों आज के इस video को शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है, अगर हमारे दोस्तों video पसंद आती है video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि ऐसे यूजफुल कंटेंट हम आपके लिए चैनल पर दोस्तों लाते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के video को शुरू करते हैं। दोस्तों आधार कार्ड आपके किस अकाउंट में link है या आपका आधार कार्ड किसी भी अकाउंट में नहीं link है कैसे पता करना, तो इसके लिए आपको आना मोबाइल की स्क्रीन पर। यहाँ किसी ब्राउज़र को ओपन करेंगे, पहले हम गूगल को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे हमें लिख देना है U I D A I government dot in dot U, इस तरीके से लिखेंगे दोस्तों। यहाँ पे official website हमारे सामने आ जाएगी आधार कार्ड की। दोस्तों इस तरीके से official website हमारे साथ पोर्टल इस सामने हमारे आ जाएगा। ये वाला पोर्टल, इसी लिंक पे क्लिक करना दोस्तों, लिंक video के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, आप डायरेक्ट वहां से पेज पे पहुंच सकते हैं। इसी पे दोस्तों हमें कर देना है क्लिक। जैसे दोस्तों इस पर क्लिक करते हैं थोड़ा जस्ट सेकंड के लिए वेट करेंगे, हमारा पोर्टल कुछ इस तरीके से हमारे सामने दोस्तों शो करेगा। ऊपर दोस्तों यहाँ थ्री डॉट का ऑप्शन मिल रहा है, थ्री डॉट पर क्लिक करके डेस्कटॉप साइड में पहले से हम कर लेंगे। दोस्तों यहाँ डेस्कटॉप साइड करने के बाद हमारा लॉगिन का ऑप्शन मिलता है, जहाँ पर फिंगर आपको दिखाई दे रहा होगा, इस पर हम कर देते हैं क्लिक। दोस्तों लॉगिन वाले पे जब हम क्लिक करेंगे तो हमें यहाँ पे दोस्तों दो ऑप्शन मिल, एक ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे दोस्तों आधार नंबर आपको फिल करना है, आधार नंबर के ऊपर आधार का नंबर यहाँ पे डालेंगे। दोस्तों जिस आधार का डिटेल्स हमें चेक करना है लगाया नहीं, उसे आधार नंबर को यहाँ पे डालेंगे। कैप्चा कोड दोस्तों यहाँ पे लिखा, कैप्चा कोड को यहाँ पे फिल, कैप्चा कोड डालने के बाद सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर जो आधार से link है उस पर ओटीपी जाएगा। ओटीपी यहाँ पे डाल करके और लॉगिन वाले पे क्लिक करेंगे। तो चलिए सेंड ओटीपी क्लिक किए, हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर दोस्तों ओटीपी जा चुकी है। ओटीपी को यहाँ पे हम फिल करेंगे, उसके बाद लॉगिन वाले पे क्लिक करते हैं। तो फिर लॉगिन वाले पे क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ऑफिशियल पोर्टल का दोस्तों इंटरफेस कुछ इस तरीके से हमारे सामने आएगा। यहाँ पे आपको देखिए बहुत से सारे आपको फीचर दोस्तों यहाँ पे दिखाई दे रहे होंगे। दोस्तों यहाँ पे देखिए डाउनलोड आधार का ऑप्शन मिल रहा है, ऑर्डर आधार पीवीसी कार्ड अगर आपको ऑर्डर करना कर सकते हैं। एड्रेस अपडेट कितनी बार हुआ ये यहाँ से चेक करते हैं, कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों आपको मिल रहा है ये बैंक सीडिंग स्टेटस। दोस्तों बैंक में आपका जो आधार सीडिंग लिंक है वो आपको यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे बहुत ही सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं। ऑथेंटिकेशन हिस्ट्री, अपडेट हिस्ट्री आपको मिल जाता है, पेमेंट हिस्ट्री मिल जाएगा, माई हेड फैमिली रिक्वेस्ट यहाँ से ऑनलाइन केवाईसी कर सकते हैं। दोस्तों बहुत कुछ यहाँ से आपकी सुविधाएँ मिलने वाली है अगर आप इसे लॉगिन करके यहाँ से चेक करेंगे। तो दोस्तों हमें चेक करना बैंक सीडिंग अकाउंट। तो दोस्तों यहाँ बैंक सीडिंग स्टेटस हमें चेक करना, इस पर हम क्लिक करेंगे। बहुत ही ध्यान से दोस्तों देखना, यहाँ पे आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना। तो इसी पे हम कर देते हैं क्लिक। जैसे दोस्तों यहाँ पे हम क्लिक दोस्तों जैसे यहाँ पे देखिए क्लिक किया और हमारा इंटरफेस कुछ इस तरीके से आ जाएगा। देखिए दोस्तों यहाँ पे लिखा है congratulation your Aadhaar bank mapping has been done. दोस्तों यहाँ पे बताया जा रहा है कि आपका बैंक जो है इससे लिंक है। आधार नंबर यहाँ पे आपको फोर डिजिट लास्ट के मिलेंगे। यहाँ पे आपका बैंक का क्या नाम हो, बैंक का नाम पड़ा होगा। बैंक सीडिंग स्टेटस दोस्तों यहाँ पे एक्टिव है हमारा, मतलब लिंक है। और लास्ट अपडेट किस डेट में हुआ था ये सारा डिटेल्स दोस्तों आपको यहाँ से मिल जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप चेक कर सकते हैं कि आपका आधार संख्या आपके बैंक अकाउंट से लिंक है या नहीं है। I hope इस तरीके से अपने अकाउंट को आधार कार्ड में लिंक है या नहीं चेक करना सीख गए होंगे। तो इस video को यहीं पे एंड करते हैं, फिर मिलते हैं एक नई video में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय।